बच्चों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हमने A to Z question solve करने की एक सीरीज़ शुरू की थी। एलिमेंट्स ऑफ मैथमेटिक्स बुक को हम सोल्व कर रहे थे, जिसके चलते एक्सरसाइज 15.6 हम पिछली लास्ट वीडियो के अंदर कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम शुरू करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 15.7। तो देखिए, मैं पहले आपका थोड़ा बेसिक बता देता हूँ, और बेसिक में ये है कि इस एक्सरसाइज के अंदर हम पढ़ेंगे रैंडम वेरिएबल। रैंडम वेरिएबल अब क्या होता है भाई? रैंडम वेरिएबल मतलब एक वेरिएबल ऐसा होगा जैसे कि हम यहाँ पर इसके अंदर यूज करेंगे एक्स से, एक्स यूज करेंगे वो वेरिएबल जिसकी वैल्यू क्या है, चेंज होती रहेगी। मतलब प्रॉपर किसी एक नंबर के अंदर एक नंबर की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर नहीं पूछी जाएगी। एक ऐसा वेरिएबल होगा जिसकी वैल्यू क्या होती रहेगी, चेंज होती रहेगी। कभी जीरो होगी तो कभी वन होगी, कभी टू होगी, ठीक है। इसीलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, रैंडम वेरिएबल। अब जैसा कि मैं आपको बताता हूँ कि प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन आप एक्सरसाइज वाइज तो इजीली सोल्व कर लेंगे, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे पहचानेंगे, तो उसके लिए मैंने आपको हर एक्सरसाइज में कुछ ना कुछ पहचान बताई है, ठीक है। जिसके चलते एक्सरसाइज 15.7 के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि इस एक्सरसाइज के क्वेश्चनों में आपको क्या लिखा हुआ मिलेगा। लिखा हुआ मिलेगा प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, क्योंकि जो हम ये पढ़ रहे हैं ना, ये प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का ही कंसेप्ट होगा। हर क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ मिलेगा प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। साथ ही बता देता हूँ, इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। और इस वीडियो की या इससे पहले की वीडियो की पीडीएफ चाहिए आपको तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में गिवन है, जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए चलते हैं, शुरू करते हैं एक्सरसाइज 15.7। तो देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की पहले स्टेटमेंट यहाँ से पढ़ेंगे हम और फिर सॉल्यूशन पर चलेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या बोल रहा है, फाइंड द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। तो यहीं से आपको समझ जाना है कि भाई प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का कंसेप्ट लगना है ऑफ रैंडम वेरिएबल। किसके लिए बोल रहा है, नंबर ऑफ टेल्स के लिए, यानी कि जो वेरिएबल हम यूज करेंगे वो नंबर ऑफ टेल्स को शो करेगा। और when two coins are tossed, अगर टू कॉइन्स को क्या किया जाता है, थ्रो किया जाता है। देखिए स्टेटमेंट क्वेश्चन की मैंने आपको यहाँ से पढ़ा दी है, फिर भी आप बुक लेके बैठेंगे तो और अच्छा समझ में आएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सॉल्यूशन। देखिए एक चीज़ और मैं साथ में आपको बता देता हूँ कि कभी भी आप प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं तो हमेशा सिंगल थ्रो के लिए आप प्रोबेबिलिटी निकालेंगे। कैसे थ्रो की प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, सिंगल थ्रो की प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, ये ध्यान रखें आप। थ्रो चाहे कितने भी हो रहे हों, लेकिन आपको किसकी निकालनी है, सिंगल थ्रो की। अब सिंगल थ्रो में अगर हम बात करें कि किसी सिक्के को हम एक बार थ्रो करते हैं तो दो ही तो बातें होगी, या तो उसके अंदर हेड मिलेगा या फिर क्या मिलेगा, टेल मिलेगा। तो टेल जो है उसके लिए हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है। तो एक सिंगल थ्रो के अंदर टेल मिलने की जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या होगी भाई, टी वन क्या होगा हमारा, वन बाई टू हो जाएगा, क्योंकि टेल एक बार है और टोटल केस कितने बन रहे हैं, दो, टू बन रहे हैं, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, वन बाई टू।
अब टेल नहीं मिलने की प्रोबेबिलिटी हम साथ साथ निकाल लेते हैं। तो ये टेल नहीं मिलेगी तो क्या मिलेगा, हेड मिलेगा, यानी कि हेड मिलने की प्रोबेबिलिटी भी क्या होगी, वन बाई टू होगी, ठीक है। तो टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू और हेड मिलने की प्रोबेबिलिटी भी क्या होगी, वन बाई टू होगी। चलिए डिस्कस करते हैं अब क्वेश्चन को। तो यहाँ पर मैंने टी की बजाय ई वन से लिख दिया है प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल्स, टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी को किससे लिख दिया है, ई वन से, जो कि क्या होगी, वन बाई टू होगी, और हेड मिलने की प्रोबेबिलिटी को किससे लिख दिया है, ई टू से लिख दिया है, जो कि क्या होगी आपकी वन बाई टू होगी। अब यहाँ पर x वो है आपका रैंडम वेरिएबल जिसकी वैल्यू आपको मिनिमम से लेकर के मैक्सिमम तक डिस्कस करनी है, और मिनिमम होती है हमेशा जीरो, और मैक्सिमम जो है वो नंबर ऑफ थ्रो पर डिपेंड करती है कि कितने थ्रो हुए हैं। अगर थ्री थ्रो हुए हैं तो थ्री तक x की वैल्यू हो सकती है, फोर थ्रो होते हैं तो x की वैल्यू फोर तक हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है कि x equals to zero, x equals to zero मतलब कि दो बार थ्रो हुआ था यहाँ पर, और दोनों बार में से किसी भी थ्रो के अंदर हमें क्या नहीं मिलेगी, टेल नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर जो x है ना, यहाँ पर आप लिख लें let x be the random variable which show that number of tails, number of tails को डिनोट कर रहा है। तो x इक्वल्स टू जीरो मतलब एक भी टेल नहीं होगी, तो इसका मतलब दोनों हेड होंगे, यानी कि probability of E two into probability of E two. तो ई टू की प्रोबेबिलिटी कितनी है, one by two, again E two की कितनी है भाई, वन बाई टू, तो फाइनल क्या आ गई आपके पास, वन बाई फोर आ गई है। तो मिनिमम से लेकर के मैक्सिमम तक प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब यही है कि जीरो से लेकर के आपको नंबर ऑफ थ्रो तक प्रोबेबिलिटी डिस्कस करनी है। अब नेक्स्ट लिया हमने x equals to one, x equals to one का मतलब एक टेल होगी। अब वो टेल होगी कौन सी, फर्स्ट थ्रो में मिलेगी या सेकंड थ्रो में मिलेगी, फिलहाल तो थ्रो तो टू ही हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिखा ई टू मतलब फर्स्ट थ्रो में हमें हेड मिला और सेकंड थ्रो में क्या मिल गई, टेल, एक केस बन गया। या फिर उल्टा भी हो सकता था कि फर्स्ट थ्रो के अंदर क्या मिल जाए आपको, टेल मिल जाए, और सेकंड थ्रो में क्या मिल जाए भाई, हेड मिल जाए। तो हेड मिलने की प्रोबेबिलिटी भी वन बाई टू थी और टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी भी वन बाई टू थी, सेम यहाँ पर दोनों की सेम थी। अब इसको जब हम सोल्व करेंगे, वन बाई टू को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, one by four, again one by two को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, वन बाई फोर, दोनों को ऐड करेंगे टू बाई फोर और कैंसिल होके कितना रिजल्ट मिल जाएगा, वन बाई टू मिल जाएगा। अब नेक्स्ट लेंगे हम x की वैल्यू टू, तो x की वैल्यू टू, x की वैल्यू टू का मतलब दोनों ही थ्रो के अंदर आपको क्या मिलेगी, टेल मिलेगी। x इक्वल्स टू टू का मतलब क्या है कि दोनों ही थ्रो के अंदर क्या मिले आपको, टेल मिले, क्योंकि हम x जो है वो किस लिए यूज कर रहे हैं, नंबर ऑफ टेल्स के लिए यूज कर रहे हैं। तो फर्स्ट थ्रो में भी क्या मिले आपको, ई वन यानी कि टेल मिले, और सेकंड थ्रो में भी ई वन यानी कि क्या मिले आपको, टेल मिले। तो टेल मिलने की probability one by two, again tail मिलने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू, तो फाइनल कितना आ जाएगा, वन बाई फोर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सेम सेम इसलिए है, कोई दिक्कत नहीं है अगर आप हेड की जगह टेल और टेल की जगह हेड की प्रोबेबिलिटी लिख भी देते हो तो, क्योंकि यहाँ पर दोनों की प्रोबेबिलिटी क्या है, सेम, लेकिन जब डिफरेंट हो जाएगी तो उस केस में आपको विशेष ध्यान देना है, ठीक है।
अब क्या करना है, ये जितनी भी प्रोबेबिलिटी आई, जीरो पर क्या आई थी हमारी भाई, वन बाई फोर आई थी, वन पर क्या आई, वन बाई टू आई, और टू पर क्या आई है, वन बाई फोर। तो इससे एक ये टेबल बना देंगे जिसको हम बोलते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और क्वेश्चन नंबर सेकंड की पहले हम स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। तो ये है भाई हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर सेकंड में, find the probability distribution of the number of tails. यहाँ पर भी नंबर ऑफ टेल्स के लिए डिस्कस करना है। In four toss of a coin. यहाँ पर लेकिन जो थ्रो हुए हैं वो कितने हुए हैं, फोर हुए हैं। याद रखेंगे कि प्रोबेबिलिटी जो है यानी कि नंबर ऑफ टेल्स जो है वो जीरो से लेकर के फोर फोर तक हो सकती है, यानी कि एक्स की वैल्यू जो है वो जीरो से फोर तक इस क्वेश्चन में क्या की जाएगी, डिस्कस की जाएगी। चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन हम। तो जैसा कि मैंने बोला था आपको कि चाहे कितने भी थ्रो हो, अगर आप प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि एक्सरसाइज 15.7 को के क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं तो सिंगल थ्रो की बात करनी है आपको केवल, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा भाई, ए जो है वो किस चीज़ को डिनोट कर रहा है, let A denote the events of getting tails. Tails को डिनोट कर रहे हैं हम ए से। तो सिंगल थ्रो में टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन बाई टू। आपको मैं फर्स्ट क्वेश्चन में ये बता चुका हूँ। और टेल नहीं मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन बाई टू। तो वहाँ पर हमने यहाँ पर हेड ही लिख दिया था, ठीक है, यहाँ पर हेड ही लिख दिया था। तो भाई सीधी सी बात है, टेल नहीं मिलेगी तो हेड मिलेगी, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। या फिर मैंने इस क्वेश्चन में क्या किया, ये जो है आपके पास किसकी प्रोबेबिलिटी है, टेल मिलने की। तो टेल नहीं मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, इसको आप क्या करोगे, वन में से माइनस कर दोगे, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि probability of A plus probability of A bar equals to कितना होता है, वन होता है। अब आपको ये रिजल्ट चाहिए तो इसको वन में से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है भाई। अब यहाँ पर जो x है वो किस चीज़ को शो कर रहा है, नंबर ऑफ टेल्स को, और नंबर ऑफ टेल्स जो है वो कहाँ तक हो सकती है, जीरो से लेकर के फोर तक हो सकती है, क्योंकि x की जो वैल्यू है वो मिनिमम जीरो से लेकर के नंबर ऑफ थ्रो तक लाई करती है, ठीक है। तो थ्रो कितने हुए हैं इस केस में, फोर हुए हैं, इसलिए यहाँ पर फोर हुआ, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले हम लेंगे x की वैल्यू जीरो, कि x की वैल्यू जीरो हुई तो जीरो होने का मतलब एक भी टेल नहीं मिलेगी। तो फर्स्ट थ्रो में भी बार लगाया हमने, सेकंड में भी, थर्ड में भी, फोर्थ में भी, सभी पर बार लगाया। सभी पर बार लगाने का मतलब ये है कि किसी भी थ्रो में टेल आपको नहीं मिली, ठीक है। अब टेल नहीं मिलने की प्रोबेबिलिटी यानी कि ए बार की प्रोबेबिलिटी कितनी थी, one by two, one by two, one by two, one by two. तो फाइनल कितना हो जाएगा, वन बाई सिक्सटीन। टू को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, सिक्सटीन आ जाएगा भाई, ठीक है। देखिए x इक्वल्स टू जीरो का मतलब यही है कि एक भी टेल नहीं, तो सभी क्या होंगे, हेड, और हेड की प्रोबेबिलिटी वो वन बाई टू थी, आप कैसे भी समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। इसका अगला स्टेप में क्या होगा, देखिए ये समझने की चीज़ें हैं, अब तक तो ईजी था। इसके अंदर क्या है, यहाँ पर x इक्वल्स टू वन लिया है हमने, और x इक्वल्स टू वन जो है, x इक्वल्स टू वन के अंदर क्या होगा यहाँ पर कि भाई एक मिनट, एक्स इक्वल्स टू जो वन है इसमें कि नंबर ऑफ टेल्स जो है वो आपके पास कितनी होगी, वन होगी। अब वन तो होगी, लेकिन फोर बार थ्रो, फोर टाइम्स थ्रो हुआ है, चार थ्रो किए गए हैं। अब चार में से किसमें आपको टेल मिलेगी, इस केस को हमें डिस्कस करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने फर्स्ट टाइम तो फर्स्ट में माना कि भाई हमें फर्स्ट थ्रो में ही टेल मिल गई क्योंकि ए पर बार नहीं लगाया, फिर सेकंड थ्रो पर बार है, थर्ड थ्रो पर भी बार है और फोर्थ थ्रो पर भी बार है। या फिर दूसरा केस क्या हो सकता है कि सेकंड थ्रो में आपको क्या मिले, टेल मिले। तो देखिए फर्स्ट पर बार है, थर्ड पर बार है और फोर्थ पर बार है, सेकंड पर बार नहीं है। फिर अगर नेक्स्ट केस क्या हो सकता है कि थर्ड थ्रो के अंदर, मतलब किसी एक थ्रो में मिलेगी। तो हमने पहले फर्स्ट थ्रो में माना, फिर दूसरे सेकंड में माना, फिर थर्ड में और फिर फोर्थ में, ठीक है। अब इन सभी की वैल्यू जब हम रिप्लेस करेंगे तो देखिए कोई डाउट नहीं है क्योंकि ए की प्रोबेबिलिटी भी वन बाई टू है और ए बार की भी वन बाई टू है, तो ये सेम ही रहेगी, one by two, one by two, one by two, one by two, same बाकियों में रहेगा, ठीक है। आप ऐसा भी कर सकते हैं, जब सेम केस आ रहा है तो केवल एक को सिंप्लीफाई करके, और कितने केस हैं फोर, तो फोर से मल्टीप्लाई कर दें सीधा, ठीक है। तो इसका भी क्या आएगा, one by sixteen, one by sixteen, one by sixteen, one by sixteen, यानी, यानी कि फोर बाई सिक्सटीन कर सकते हैं आप सीधा, और फोर से ये कैंसिल करेंगे तो कितना रिजल्ट मिल जाएगा आपको, वन बाई टू मिल जाएगा। अब x इक्वल्स टू टू पर डिस्कस कर लेते हैं। तो x इक्वल्स टू टू पर क्या है भाई हमारे पास कि नंबर ऑफ टेल कितनी मिलेगी, टू मिलेगी। अब टू टेल तो मिलेगी, लेकिन किस थ्रो में मिलेगी, फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में या फोर्थ में। तो वन बाई वन सभी के लिए हमें यहाँ पर डिस्कस करना होगा। पहले हमने फर्स्ट टू थ्रो के अंदर माना कि हमें क्या मिली, टेल, क्योंकि फर्स्ट टू के अंदर बार नहीं लगाया और लास्ट टू के अंदर क्या लगाया, बार। अब इनको आप चेंज करते रहें, एक को यहीं रखें, बाकी दूसरे को की पोजीशन को चेंज करते रहें। तो देखिए एक एक को हम थर्ड पोजीशन पर ले गए तो एक और केस बन गया, फिर फोर्थ पर ले गए एक और केस बन गया। फिर यहाँ पर अब लास्ट ये जो जिसको फिक्स रखा था उसको चेंज करके और बाकी के केस और भी हम डिस्कस कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हमारे पास यहाँ पर सिक्स केस बनेंगे। आप इनको चेंज कर करके मतलब आप देख सकते हैं कि भाई कितने केस बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिक्स केस बनेंगे, समझ गए होंगे शायद आप। एक बार मैं फिर से रिपीट करा देता हूँ। देखिए फर्स्ट टू थ्रो के अंदर टेल मिलेगी, लास्ट टू में नहीं मिलेगी। अब एक ए को यहीं रख के बाकी दूसरे की पोजीशन को चेंज करते रहेंगे तो आपके पास ये थ्री केस बन जाएँगे। फिर बाकी जो ए को फिक्स किया था फर्स्ट पोजीशन पर उसको चेंज करके बाकी के थ्री केस बन जाएँगे। अब ए हो या ए बार हो, दोनों की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू है, इसलिए यहाँ पर ज़्यादा कोई डाउट नहीं है। तो फर्स्ट थ्रो में भी क्या बनेगा, वन बाई सिक्सटीन, सेकेंड में भी one by sixteen, first case में सॉरी थ्रो नहीं, और सेकंड केस में भी, थर्ड केस में भी, फोर्थ में भी और फिफ्थ में भी, ठीक है। फिफ्थ केस बने थे टोटल। ये I think repeat कर दिया एक हमने, कौन सा रिपीट कर दिया, एक यहाँ पर कोई रिपीट हो गया है, सॉरी सॉरी रिपीट नहीं हुआ है भाई, लिखना भूल गए हम। यहाँ पर एक केस और भी आएगा, one by two into one by two into one by two into one by two, ठीक है, ये केस आएगा। तो one two three four five और सिक्स केस हो गए। तो क्या हो जाएगा रिजल्ट हमारा, सीधा आप लिख सकते हैं सिक्स बाई सिक्सटीन, या फिर ऐसे one by sixteen one by sixteen one by sixteen one by sixteen one by sixteen, और इनको एलसीएम लेकर के ऐड करेंगे तब भी यही आएगा, ठीक है। तो इसको जब कैंसिल करेंगे तो आपके पास आ जाएगा टू थ्री जा सिक्स और टू एट जा सिक्सटीन, थ्री बाई एट इसका रिजल्ट हो जाएगा। तो ये हमने डिस्कस किया था एक्स इक्वल्स टू टू। अब नेक्स्ट हमारा होगा x equals to three. X equals to three का मतलब ये है कि थ्री जो है वो आपके पास क्या रहेगी, टेल्स रहेगी। अब थ्री टेल्स किस किस थ्रो में रहेगी उस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। तो पहले हमने फर्स्ट थ्री थ्रो के अंदर क्या मानी, टेल, और लास्ट पर क्या लगा हुआ है, बार। अब जो सिंगल चीज़ हो ना उसी की पोजीशन को चेंज किया करो। तो सिंगल इसमें है ए बार, तो इसकी पोजीशन को बदल दो। लास्ट में था, अब तो देखो थर्ड पे आ गया, अब सेकंड पे आ गया और अब फर्स्ट पे आ गया। तो इस ऐसे आपके पास ये कितने केस बन गए, फोर। अब यहाँ से ये फोर रिजल्ट्स हो गए सभी की, क्योंकि एक ही प्रोबेबिलिटी भी वन बाई टू है, ए बार की भी तो सेम ही आएगी सभी की, है ना। तो ये one by two one by two one by two four times आ जाएगा, सेम यहाँ पर, सेम यहाँ पर, सेम यहाँ पर। जब इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो one by sixteen one by sixteen one by sixteen four times आ जाएगा, ठीक है। तो एलसीएम लेकर के ऐड करेंगे फोर बाई सिक्सटीन, या सीधा भी आप कर सकते थे भाई ये कितने केस बन रहे थे, फोर, तो फोर बाई सिक्सटीन, ठीक है। कैंसिल करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन बाई टू। अब x की वैल्यू फोर भी हो सकती है क्योंकि थ्रो कितने हुए हैं, फोर टाइम्स थ्रो किया गया है कॉइन को, तो x की वैल्यू फोर होगी, मतलब फोर की फोर टेल्स होगी, तो फोर की फोर टेल्स तो एक ही केस बनेगा। ए की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, one by two one by two one by two one by two, तो फाइनल कितना आ गया, वन बाई सिक्सटीन। अब इससे हम क्या बना देंगे, एक टेबल बना देंगे जो कि हमारा क्या बन जाएगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। जीरो पर वन बाई सिक्सटीन आई थी, वन पर वन बाई फोर आई थी, टू पर ये हमने कैंसिल कर दी थी, यहाँ कर कैंसिल की है तो थ्री बाई एट लिख देना, वरना सिक्स बाई सिक्सटीन भी लिख सकते हो। थ्री पर कितनी हो गई, वन बाई फोर, फोर पर कितनी हो गई भाई, वन बाई सिक्सटीन हो गई। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन की स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। तो नेक्स्ट है भाई हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, और क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या बोल रहा है, एक coin is biased, biased coin है, show that head is three times. देखिए बाइस्ड कॉइन क्या होता है, पहले तो इसको समझेंगे हम। बहुत टाइम आप क्वेश्चनों को, क्वेश्चन में आपको लिखा मिलता है अनबाइस्ड, ठीक है, और एक इसमें लिखा हुआ है बाइस्ड, तो दोनों में क्या फ़र्क है। जब किसी सिक्के के अंदर, आपको पता है किसी भी सिक्के के अंदर एक हेड होता है और एक क्या होती है, टेल, दो फेस होते हैं। अब किसी एक फेस के मिलने के चांस अगर ज़्यादा हो जाएं, जैसे नॉर्मल सिक्के हमारे पास जो होते हैं वो कैसे कॉइन होते हैं, अनबाइस्ड कॉइन होते हैं, क्योंकि उनके अंदर दोनों ही फेस मिलने के चांसेस इक्वल इक्वल होते हैं, हेड और टेल दोनों मिलने के चांस क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ऐसे कॉइन को क्या बोला जाता है, अनबाइस्ड कॉइन। लेकिन किसी, किसी भी सिक्के के अंदर, किसी भी कॉइन के अंदर अगर किसी एक फेस के मिलने के चांस ज़्यादा हो, जैसे कि हेड मिलने के चांस ज़्यादा हो या टेल मिलने के चांस ज़्यादा हो, तो ऐसे कॉइन को क्या बोलेंगे हम, बाइस्ड कॉइन बोलेंगे। एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हैं, अगर आपने शोले मूवी देखी है तो उसमें अमिताभ बच्चन के पास जो सिक्का था उसमें दोनों तरफ क्या होता था, हेड होता था, ठीक है। तो ऐसे कॉइन को हम क्या बोलेंगे, बाइस्ड कॉइन बोलेंगे भाई, ठीक है। क्लियर हो गया होगा आपको अनबाइस्ड और बाइस्ड में चक्कर। तो देखिए क्या बोला है क्वेश्चन नंबर थर्ड में, ये बोल रहा है कि एक बाइस्ड कॉइन है जिसमें हेड जो है ना वो थ्री टाइम्स, यानी कि हेड अगर तीन बार मिलता है तो टेल केवल एक बार मिलेगी। हेड मिलने के चांस ज़्यादा हैं, टेल मिलने के चांस कम है, थ्री टाइम्स है, ठीक है। As likely to occur to as a tail, मतलब हेड मिल, हेड मिलने के चांस थ्री टाइम्स ज़्यादा है किससे, टेल से। If the coin is tossed twice, अगर किसी सिक्के को ट्वाइस यानी कि टू टाइम्स थ्रो किया जाता है तो find the probability of distribution of number of tails. Number of tails के लिए डिस्कस करना है, लेकिन यहाँ पर बाइस्ड कॉइन है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि हेड मिलने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो आपकी क्या होगी, थ्री बाई फोर होगी, क्योंकि थ्री टाइम्स ज़्यादा है तो। और फोर क्यों आया, क्योंकि इन दोनों का सम, सम ऑफ रेशियो आता है नीचे। ऐसे टेल मिलने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो आपकी क्या होगी, वन बाई फोर। चलिए सॉल्यूशन में और अच्छे से डिस्कस करते हैं हम इसको। तो देखिए भाई यहाँ पर क्या है कि उसने बोला था कि हेड जो मिलने के चांस है वो थ्री टाइम्स मोर है, थ्री टाइम्स ज़्यादा है किससे, टेल से, ठीक है। टेल से थ्री टाइम्स ज़्यादा है, यानी कि हेड अगर थ्री टाइम्स मिलता है तो टेल जो है वो वन टाइम्स मिलेगी, यानी कि दोनों में रेशियो कितने का हो गया, थ्री रेशियो फोर का। तो यहाँ पर हेड मिलने की प्रोबेबिलिटी जो है वो कितनी हो जाएगी, थ्री, और नीचे लिखेंगे सम ऑफ रेशियो, तो थ्री और वन का रेशियो कितना हो जाएगा, फोर, तो थ्री बाई फोर, ठीक है। और टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, टेल कितने टाइम्स है, वन टाइम्स, और टोटल कितना है, फोर, तो वन बाई फोर, इसलिए टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, वन बाई फोर हो गई है। उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब हमें जो प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है वो किसके लिए बनाना है, नंबर ऑफ टेल्स के लिए बनाना है। थ्रो जो है वो टू हुए हैं, तो एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो से लेकर के कितने तक हो सकती है, टू तक हो सकती है। तो यहाँ पर हमने बताया भी है कि जीरो, वन और टू पर हमें प्रोबेबिलिटी डिस्कस करनी है। साथ ही मैं आपको बता देता हूँ टेल मिलने की प्रोबेबिलिटी को यहाँ पर वन बाई फोर से लिखा गया है और टेल नहीं मिलने की, टेल नहीं मिलने का मतलब हेड मिलेगा, तो हेड मिलने की जो प्रोबेबिलिटी है अभी मैंने आपको कैलकुलेट करके भी बताई थी कितनी आई थी, थ्री बाई फोर। तो ये किससे लिखी गई है, ए बार से। तो यहाँ पर लिखा है एक्स इक्वल्स टू जीरो, मतलब दोनों में से किसी भी केस में टेल नहीं मिलेगी। अब टेल नहीं मिलेगी तो क्या मिलेगा, हेड मिलेगा, यानी कि ए बार होगा, क्योंकि हेड की प्रोबेबिलिटी को ए बार से लिखा है ना, आप कंफ्यूज हो तो एच से लिख लेना यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका A bar three by four, three by four multiply करेंगे नाइन बाई सिक्सटीन हो जाएगा भाई। अब x equals to one, अब x equals to one का मतलब है कि दोनों में से किसी एक थ्रो में आपको टेल मिलेगी। अब किस थ्रो में मिलेगी, या तो फर्स्ट में मिलेगी या सेकंड में मिलेगी। तो एक बार फर्स्ट में रखा हमने ए को और एक बार सेकंड पर रखा, बाकी दो केस पर बाहर रखा है, ठीक है। तो ए की प्रोबेबिलिटी कितनी थी, वन बाई फोर, और ए बार की थ्री बाई फोर, यहाँ पर ए बार की थ्री बाई फोर और ए की कितनी थी, वन बाई टू। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री वन जा थ्री और फोर फोर जा सिक्सटीन, सेम यहाँ पर थ्री वन जा थ्री और फोर फोर जा सिक्सटीन। एलसीएम लेंगे तो कितना होगा, एलसीएम हमारा सिक्सटीन, थ्री प्लस थ्री कितना हो गया सिक्स, यानी कि सिक्स बाई सिक्सटीन हमारा क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट होगा हमारा x equals to two, x equals to two का मतलब कि दोनों ही केस में आपके पास क्या होगी, टेल होगी। टेल को हमने लिखा था ए से, तो फर्स्ट में भी ए और सेकंड में भी ए, और ए की प्रोबेबिलिटी थी one by four, one by four, तो कितना हो गया भाई, वन बाई सिक्सटीन हो गया। अब इसके लिए हम प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बनाएंगे, यानी कि टेबल बनाएंगे, और टेबल हमारी ये रही। जो रिजल्ट आया था वही सेम आपको लिख देना है। एक्स जो है वो सेम लिखा हुआ है। देखिए पी एक्स का मतलब यहाँ पर प्रोबेबिलिटी होती है, तो जीरो पर नाइन बाई सिक्सटीन आया था हमारे पास, वन पर क्या आई थी सिक्स बाई सिक्सटीन थी, उसको कैंसिल करके थ्री बाई एट लिख दिया है, और टू पर क्या आई थी हमारे पास वन बाई सिक्सटीन आई थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पहले हम स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं उसकी। देखिए भाई नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, और क्वेश्चन नंबर फोर की स्टेटमेंट क्या है, find the probability distribution of the number of tails, number of tails sorry number of times. Find the probability distribution, probability of distribution बनाना है, किसके लिए बनाना है, टोटल जो है वो नाइन मिलना चाहिए in two throw of two dice, मतलब टू डाइस है हमारे पास, उनको टू टाइम्स थ्रो किया जा रहा है। तो मैंने जैसा कि आपको बोला था सिंगल थ्रो की बात करेंगे तो यहाँ पर टू डाइस के सिंगल थ्रो की बात करेंगे, ध्यान देना टू डाइस के सिंगल थ्रो की। थ्रो कितने हुए हैं, टू डाइस के डबल थ्रो हुए हैं, टू थ्रो हुए हैं, लेकिन हम सिंगल थ्रो की बात करेंगे क्योंकि तभी तो सम बनेगा हमारे पास नाइन। तो चलिए देखते हैं सॉल्यूशन इसका। डाइस का अगर हम सिंगल थ्रो की बात करेंगे तो सिंगल थ्रो में टू डाइस के सिंगल थ्रो की बात कर रहे हैं, तो जो केस बनेंगे वो कितने बनेंगे, थर्टी सिक्स। इसलिए लिखा हुआ है यहाँ टोटल आउटकम्स कितने हो गए, थर्टी सिक्स। अब हमें वो केस डिस्कस करने हैं जिसमें जो सम है ना वो नाइन मिले। तो सम नाइन कब मिलेगा, अगर फर्स्ट डाई में थ्री और सेकंड में सिक्स मिले, मतलब three six, four five, five four और सिक्स थ्री, ठीक है। तो ये फोर ही केस ऐसे होंगे जिनका जो सम है वो आपके पास क्या होगा, नाइन होगा। अब नाइन जो मिलने की प्रोबेबिलिटी है उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो ये फोर केस कितने हो गए, फोर, और टोटल कितने हैं भाई, थर्टी सिक्स। तो फोर बाई थर्टी सिक्स यानी कि वन बाई नाइन। तो जो सम है डाई के, डाइस के नंबरों का वो हमें नाइन मिले, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वन बाई नाइन होगी। और नहीं मिलने की क्या होगी, उसके लिए आप इसी को वन में से क्या कर दें, माइनस कर दें। तो वन में से जब हम वन में से वन बाई नाइन को माइनस करेंगे तो नाइन वन जा नाइन माइनस वन कितना हो जाएगा, एट बाई नाइन आ जाएगा हमारे पास, ठीक है भाई। अब चलिए इसकी जीरो से लेकर के और थ्रो कितने हुए हैं, टू, जीरो से टू तक एक्स की जो वैल्यू है उस सभी पर प्रोबेबिलिटी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए एक्स जो, एक्स जो है वो किस चीज़ को शो कर रहा है, यहाँ पर एक्स शो कर रहा है, सम जो है वो कितना होगा, नाइन होगा।
तो x की वैल्यू आपकी जीरो से लेकर के वन और टू तक हो सकती है, ठीक है। तो x इक्वल्स टू जीरो मतलब दोनों में से किसी भी थ्रो में सम हमें नाइन नहीं मिला। अब नहीं मिला तो क्या होगा, eight by nine, eight by nine, पहले ही बता चुका हूँ मैं आपको। फाइनल क्या हो जाएगा, sixty four upon eighty one हो जाएगा, ठीक है भाई। अब x equals to one, x equals to one मतलब दोनों में से किसी एक थ्रो में आपको जो है सम जो है वो नाइन मिलेगा, लेकिन किसमें मिलेगा, या तो फर्स्ट थ्रो में मिलेगा या सेकंड में। तो एक बार फर्स्ट का केस बनाना है, एक बार सेकंड का। तो देखिए इसमें हमें किसमें मिला है, फर्स्ट में, मतलब फर्स्ट में मैंने ए को लिखा है, यानी कि फर्स्ट में हमें सम नाइन मिला और सेकंड में नहीं मिला। और नेक्स्ट दूसरा केस क्या होगा जिसमें सेकंड थ्रो के अंदर हम मान के चलेंगे कि हमें सम जो है वो नाइन मिला और फर्स्ट में नहीं मिला। तो ए की प्रोबेबिलिटी क्या थी, one by nine A bar, eight by nine A bar, eight by nine और ए आपका कितना था, वन बाई नाइन। तो यहाँ पर हो जाएगा eight upon eighty one plus eight upon eighty one. तो एट प्लस एट कितना हो गया, sixteen, sixteen upon eighty one आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट ले रहे हैं हम x इक्वल्स टू टू, यानी कि जो है दोनों ही थ्रो में आपको क्या मिलेगा, सम जो है वो क्या मिलेगा, नाइन मिलेगा। तो नाइन मिलेगा तो प्रोबेबिलिटी क्या होगी, one by nine, one by nine, यानी कि एट अपॉन एटी वन। और इसी से हमने क्या बना दिया है, प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि ये टेबल बना दी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की पहले स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं हम। तो नेक्स्ट है हमारा भाई क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहा है देख लेते हैं। Two cards are draw, two cards draw करने हैं विद रिप्लेसमेंट, ठीक है, विद रिप्लेसमेंट मतलब फर्स्ट कार्ड निकाल करके वापस रिप्लेस कर दिया है, फिर सेकंड कार्ड निकाला गया है। Well separated pack of 52 cards, total card 52 है। Find the probability of distribution of number of queen. Number of queen के लिए जो है आपको यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कस करना है नंबर ऑफ क्वीन के लिए। तो आपको अच्छे से पता है जो क्वीन होती है वो कितनी होती है, फोर। तो क्वीन मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, फोर बाई फिफ्टी टू, ठीक है। और इसको कैंसिल करेंगे। चलिए सॉल्यूशन में डिस्कस करते हैं सभी बातें। देखिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सॉल्यूशन क्या होगा हमारा भाई, यहाँ पर टोटल कार्ड तो क्या कितने हो गए हमारे पास, फिफ्टी टू हो गए हैं। टोटल कार्ड तो कितने हो गए हैं, फिफ्टी टू। और यहाँ पर गलती से हमने क्वीन की बजाय किंग लिख दिया है, तो देखिए होते तो दोनों ही फोर हैं, लेकिन क्वेश्चन में क्वीन था, तो ये याद रखें आप क्वीन है यहाँ पर। एक्स जो है वो किस चीज़ को शो कर रहा है, नंबर ऑफ क्वीन को। कितने कार्ड्स निकाले जा रहे हैं, टू कार्ड्स, यानी कि एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो से लेकर के कहाँ तक लाई करेगी, टू तक। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर more than one card draw हो रहे हैं, तो आप कॉम्बिनेशन का यूज भी कर सकते हैं। सेम पिछला जो हमने वन टू फोर क्वेश्चनों में पढ़ा है वो कंसेप्ट भी आप यूज कर सकते हैं, और थोड़ा सीधा करना चाहें तो कॉम्बिनेशन का यूज भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें।
गलती से शायद भाई क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो स्किप होकर के क्वेश्चन नंबर सिक्स को हमने यहाँ पर सोल्व कर दिया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, फाइव को मैं वैसे ही आपको समझा देता हूँ। तो देखिए वहाँ पर नंबर ऑफ़ क्वीन की बात हो रही थी और क्वीन जो होती है वो फोर होती है, तो क्वीन जो है मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, क्वीन होती है फोर, टोटल कार्ड कितने हो गए फिफ्टी टू, कैंसिल करेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें वन बाई थर्टीन मिल जाएगा। और ए बार की जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, इसको वन बाई थर्टीन को जब आप वन में से माइनस करेंगे तो ट्वेल्व बाई क्या हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर वो जो हम बोल रहे थे कि कम्बिनेशन का यूज, कम्बिनेशन का यूज जो है ना वो विदाउट रिप्लेसमेंट के क्वेश्चनों में होता है। अगर क्वेश्चन में लिखा हो विदाउट रिप्लेसमेंट और मोर देन वन ड्रा हो, मोर देन वन, एक से ज़्यादा ड्रा हो, टू ड्रा हो, थ्री ड्रा हो, तब हम कम्बिनेशन का यूज करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हम कम्बिनेशन का यूज नहीं कर सकते क्योंकि उसमें तो लिखा हुआ है विद रिप्लेसमेंट। अगर वहाँ विदाउट रिप्लेसमेंट लिखा होता तो सेम हम क्वेश्चन नंबर जो ये सिक्स है हमारा इसकी तरह ही कर लेते, लेकिन वहाँ पर विद रिप्लेसमेंट लिखा हुआ है तो वहाँ कम्बिनेशन यूज नहीं हो सकता क्योंकि कम्बिनेशन जो है वो केवल कब यूज होता है, विदाउट रिप्लेसमेंट पर। नोट करना दोस्तों इस बात को क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, कम्बिनेशन कब यूज होगा, जब विदाउट रिप्लेसमेंट का केस होगा, ठीक है। तो चलिए वापस आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ए की प्रोबेबिलिटी यानी कि क्वीन मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, वन बाई थर्टीन, और ए बार यानी कि क्वीन नहीं मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई है, ट्वेल्व बाई थर्टीन। अब टू कार्ड्स ड्रा करने थे यानी कि एक्स की वैल्यू जो है वो जीरो, वन और टू होगी। तो ऐसे ही आप जीरो वन टू पर डिस्कस करेंगे तो देखिए कैसे करते हैं। मान लीजिए एक्स की वैल्यू आपके पास है जीरो, जीरो का मतलब एक भी क्वीन नहीं होगी। अब एक भी क्वीन नहीं होगी तो केस क्या बनेगा आपका, ए बार और ए बार। अब ए बार की प्रोबेबिलिटी है हमारे पास ट्वेल्व बाई थर्टीन इंटू में ट्वेल्व बाई थर्टीन, तो इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो one forty four upon one sixty nine आ जाएगा, ठीक है। ये जीरो पर प्रोबेबिलिटी हो गई, आप साथ साथ नोट करते चलें क्योंकि बाद में ये इरेज हो जाएगा। फिर है x equals to one, x equals to one मतलब एक क्वीन होगी। अब एक क्वीन होगी तो कौन से थ्रो में होगी, या तो फर्स्ट थ्रो में होगी तो हमने एक फर्स्ट थ्रो का केस बना लिया है, या फिर सेकंड थ्रो में होगी तो फर्स्ट पर बार लगा देते हैं और सेकंड में ले लेते हैं। तो देखिए ए की प्रोबेबिलिटी क्या थी वन बाई थर्टीन और ए बार की क्या थी भाई ट्वेल्व बाई थर्टीन प्लस ऐसे यहाँ पर ए बार की क्या थी ट्वेल्व बाई थर्टीन और ए की प्रोबेबिलिटी क्या थी वन बाई थर्टीन। तो इनको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा twelve upon one sixty nine और वहाँ पर भी हो जाएगा twelve upon one sixty nine. तो इनको जब आप ऐड करेंगे तो फाइनल क्या आएगा हमारे पास, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा twenty four, twenty four upon one sixty nine. तो ये एक्स इक्वल्स टू वन पर आपकी प्रोबेबिलिटी हुई। सेम ऐसे ही आपको एक्स इक्वल्स टू टू पर डिस्कस करनी है, जो कि क्या होगा probability of A into A, क्योंकि दोनों में ही क्वीन मिलनी चाहिए। तो क्वीन की प्रोबेबिलिटी क्या थी one by thirteen into one by thirteen, तो फाइनल क्या हो जाएगा one upon one sixty nine आ जाएगा, ठीक है। और इससे आप एक टेबल ड्रॉ कर लें।
नोट तो आपने साथ साथ कर ही लिया होगा, इससे आप एक टेबल ड्रॉ कर लें जो कि आपका फाइनल प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का कंसेप्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। पहले क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। तो ये है हमारा भाई क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोल रहे हैं, two cards are draw simultaneously pack of fifty two cards without replacement. देखिए विदाउट रिप्लेसमेंट आ गया और पिछले में क्या था, विद रिप्लेसमेंट। तो इसमें आप कॉम्बिनेशन नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। कॉम्बिनेशन केवल कब लगेगा, जब विदाउट रिप्लेसमेंट का केस और मोर देन वन ड्रा हो रहे हो। वन ड्रा में भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं होता है, क्योंकि वन ड्रा की प्रोबेबिलिटी सीधी वन अपॉन करके आ जाती है, तो कोई ज़रूरी नहीं होता है। लेकिन विदाउट रिप्लेसमेंट का केस और मोर देन वन ड्रा होते हैं तो आपको ज़रूरी है क्या लगाना, कॉम्बिनेशन लगाना, ठीक है। तो यहाँ पर हमें जो find the probability of distribution of number of king, number of king के लिए यहाँ पर डिस्कस करना है और टू कार्ड्स ड्रा हो रहे हैं, यानी कि एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो वन टू तक लाई करेगी और हम किस चीज़ का यूज करेंगे यहाँ पर, कॉम्बिनेशन का यूज करेंगे। यह बात आपको क्लियर हो जानी चाहिए यहाँ पर। चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन। तो देखिए हमारे पास क्या था भाई, टोटल कार्ड तो वही सेम फिफ्टी टू ही थे, लेकिन यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ किंग है। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ठीक है। नंबर ऑफ किंग है और टू कार्ड्स यहाँ पर ड्रा करने हैं। एक्स की जो प्रोबेबिलिटी है, मतलब एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो वन और टू हो सकती है। तो देखिए सबसे पहला केस लिया हमने x equals to zero. X equals to zero मतलब एक भी किंग नहीं होगा। अब देखिए समझिए ध्यान से कि टोटल कार्ड तो थे फिफ्टी टू, उसमें से किंग होते हैं फोर, तो अदर कार्ड कितने बच गए फोर्टी एट। अब ये कह रहा है कि x equals to zero, x equals to zero का मतलब एक भी किंग नहीं होगा, तो इसका मतलब दोनों के दोनों कार्ड जो है किंग के अलावा कुछ और होंगे और कुछ और क्या कितने क्या हो सकते हैं, ये इन फोर्टी एट में से हो सकते हैं। किंग नहीं होगा, किंग के अलावा कोई भी अदर कार्ड हो सकता है, तो अदर कार्ड कितने हैं फोर्टी एट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे फोर्टी एट सी टू, क्योंकि ये फोर्टी एट में से ही टू कार्ड्स ड्रा होने हैं। किंग तो उसने मना किया है कि एक्स इक्वल्स टू जीरो मतलब एक भी किंग नहीं होगा, तो इसका मतलब टू के टू जो कार्ड हैं वो अदर कार्ड होंगे, किंग के अलावा होंगे, और किंग के अलावा कितने हैं फोर्टी टू है, तो फोर्टी सॉरी फोर्टी एट है, फोर्टी एट में से कितने निकालने हैं टू, और अपॉन में टोटल, टोटल कितने थे फिफ्टी टू, और फिफ्टी टू में से भी टू, तो ये कंसेप्ट यहाँ पर लगेगा, ठीक है। अब इसको जब हम सोल्व करेंगे तो देखिए 48 जो 48 सी टू है उसको हम कैसे सोल्व कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए आप कितना लिखा हुआ है टू, तो इसके भी दो ही स्टेप ओपन करने हैं, तो क्या लिखेंगे 48 into forty seven upon two into one, और अपॉन में क्या लिखा हुआ था फिफ्टी टू सी टू, तो इसको भी क्या लिखेंगे fifty two into fifty one upon two into one, ठीक है। अब इसको जब आप कैंसिल करेंगे तो ये देखिए हमने कैंसिल कर रखा है, कैंसिल करने के बाद आपके पास जो रिजल्ट है वो one eighty eight upon two twenty nine आ जाएगा। तो कैंसिल तो आप कर ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। चलिए आगे बढ़ रहे हैं हम, क्वेश्चन सॉरी इसी का है X equals to one, X equals to one मतलब जो है कि टू कार्ड में से एक आपके पास क्या होगा, किंग होगा। तो एक्स इक्वल्स टू वन एक किंग होगा, तो किंग कितने थे, फोर। अब उन फोर में से कोई एक होगा, इसलिए हमने क्या लिखा, फोर सी वन। और बाकी जो एक कार्ड बच गया, एक ही तो किंग निकाला है, तो अदर कार्ड होगा वो, अदर कार्ड कितने थे, फोर्टी एट, फोर्टी एट में से सेलेक्ट कितने होंगे, केवल एक, तो क्या लिखेंगे, फोर्टी एट सी वन। लेकिन अपोन में जो है टोटल ही लिखा जाता है, टोटल थे फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में से सी टू। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो देखिए फोर सी वन जो है वो क्या लिखा जाएगा, फोर अपॉन वन, और फोर्टी एट सी वन क्या लिखा जाएगा, फोर्टी एट अपॉन वन, क्योंकि वन लिखा हुआ है तो एक ही स्टेप ओपन होंगे, और अपॉन में आ जाएगा fifty two into fifty one upon two into one. इसको जब हम कैंसिल करेंगे फाइनल, तो कैंसिल वैंसिल करने के बाद आपके पास, सॉरी यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये वाला था, कैंसिल वैंसिल करने के बाद कितना आ जाएगा, thirty two upon two twenty one आ जाएगा। कैंसिल तो आप कर सकते हैं, जैसे ये ट्वेंटी सिक्स पर कैंसिल हो जाएगा, अब इसका रेसिप्रोकल कर देंगे बस, ठीक है। तो x equals to two, x equals to two का मतलब क्या है कि दोनों के दोनों क्या होंगे, किंग। किंग कितने थे हमारे पास, फोर, फोर में से सेलेक्ट कितने होने हुए हैं, टू, टोटल थे फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में से कितने कार्ड निकाले जा रहे हैं, टू कार्ड्स निकाले जा रहे हैं। तो यहाँ पर भी आप कॉम्बिनेशन लगा सकते हैं कि four into three upon two into one और upon fifty two into fifty one upon two into one. तो ये टू इंटू वन से तो टू इंटू वन सीधा ही कैंसिल कर देंगे, और फोर से ये थर्टीन पर और थ्री से ये सेवनटीन पर कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी वन आ जाएगा। क्या आ जाएगा result, one upon twenty one. और इससे हमने क्या बना दिया, एक टेबल बना दी है, ठीक है। तो ये जो है आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की स्टेटमेंट को। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो सेवन है हमारा वो क्या कह रहा है भाई, पढ़ लेते हैं एक बार स्टेटमेंट को। ये बोल रहा है थ्री कार्ड्स, एक तो देखिए थ्री कार्ड्स ड्रा होंगे, यानी कि प्रोबेबिलिटी जीरो से लेकर के थ्री तक हमें डिस्कस करनी होगी, ठीक है। ड्रा किए जा रहे हैं विद रिप्लेसमेंट, देखिए विद रिप्लेसमेंट आ गया तो कॉम्बिनेशन नहीं लगा सकते हम, ठीक है। From a well separated deck of fifty two cards, fifty two cards है हमारे पास। A random variable X denote the number of spades, number of spades के लिए हमें डिस्कस करना है, यहाँ पर किसके लिए डिस्कस करना है, नंबर ऑफ स्पेड कार्ड्स के लिए डिस्कस करना है। और स्पेड कितने होते हैं, थर्टीन होते हैं, ठीक है ना। स्पेड कार्ड्स के लिए हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। इसका सॉल्यूशन भी शायद हमसे स्किप हो गया, वो I think आपको एच डब्ल्यू देने के लिए कर दिया होगा, क्योंकि सेम टाइप के क्वेश्चन थे, फिर भी हम थोड़ा चलो डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए वहाँ पर क्या बोला गया था कि एक्स क्या चीज़ थी, स्पेड कार्ड के लिए बोला गया था। अब स्पेड कार्ड जो होते हैं कितने होते हैं भाई, थर्टीन होते हैं, ठीक है, और टोटल कितने होते हैं, फिफ्टी टू, ठीक है। तो स्पेड कार्ड मिलने की प्रोबेबिलिटी को हम डिस्कस कर रहे हैं, ये कैंसिल हो जाएगा, कितना मिलेगा, वन बाई फोर। अब ए बार क्या हो जाएगा हमारा, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए बार, तो ए बार के लिए आप वन बाई फोर को वन में से माइनस करेंगे तो क्या मिल जाएगा, थ्री बाई फोर। अब ध्यान देंगे कि थ्री कार्ड्स के लिए बोला गया था, यानी कि एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो से लेकर के थ्री तक डिस्कस करेंगे। तो मैं थोड़ा आपको रास्ता बता देता हूँ, उसके बाद आप खुद से ट्राई करना है, इसको हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। X equals to zero, x equals to zero का मतलब क्या होगा कि थ्री कार्ड्स है, तीनों में से किसी में भी आपको स्पेड कार्ड नहीं मिलेगा। एक्स इक्वल्स टू जीरो का मतलब है तीनों में से किसी में भी स्पेड कार्ड नहीं मिलेगा, क्योंकि कॉम्बिनेशन का तो यूज यहाँ पर हम कर नहीं सकते। विद विद रिप्लेसमेंट का केस था, मैंने बोला था कि विदाउट रिप्लेसमेंट का केस होगा, उसमें आपको कॉम्बिनेशन यूज करना है। तो फर्स्ट में आपको जो स्पेड कार्ड नहीं मिलेगा, यानी कि बार लगेगा, सेकंड में भी नहीं मिला, थर्ड में भी नहीं मिला, तभी तो जीरो केस बनेगा, ठीक है। तो ए बार की जो प्रोबेबिलिटी है वो आपके पास कितनी है, three by four, three by four और अगेन थ्री बाई फोर। तो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो twenty seven upon sixty four जो है एक्स इक्वल्स टू जीरो पर प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। उसके बाद आपको डिस्कस करना है किस पर, एक्स इक्वल्स टू वन पर। एक्स इक्वल्स टू वन मतलब किसी एक थ्रो के अंदर आपको क्या मिलेगा, स्पेड कार्ड मिलेगा। अब किसी एक थ्रो में, अब वो कौन सा होगा, तो मान लीजिए फर्स्ट होगा, सेकंड नहीं होगा, थर्ड नहीं होगा, एक केस प्लस नेक्स्ट टाइम अब फर्स्ट नहीं होगा, सेकंड में होगा, थर्ड नहीं होगा। इसको चेंज करते रहें बस, और कुछ नहीं है, ठीक है। अब फर्स्ट में मान लीजिए नहीं मिला हमें स्पेड कार्ड, सेकंड ड्रा में भी नहीं मिला और थर्ड ड्रा में मिला, तो ये थ्री केस बन जाएंगे। अब इनकी वैल्यू जब आप रखेंगे तो क्या होगा, ए की प्रोबेबिलिटी थी हमारे पास, क्या थी भाई, ए की प्रोबेबिलिटी, ए की प्रोबेबिलिटी थी वन बाई फोर इंटू में ए बार की कितनी थी three by four, again A bar की कितनी थी थ्री बाई फोर। अभी ये सेम चीज़ ही यहीं से आएगी क्योंकि इसमें भी डबल पर बार है और सिंगल पर नहीं है, इसमें भी डबल पर बार है सिंगल पर नहीं है, तो सेम ही आएगा, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट कर देता हूँ कितने केस है, थ्री, तो इंटू में यहीं पर थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। तो ये रिजल्ट आएगा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा twenty seven upon sixty four आ जाएगा। तो सेम ऐसे ही आपको टू पर और थ्री पर डिस्कस कर लेना है और फाइनल टेबल बना देनी है, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस video में केवल इतना ही था। अगर आपको video अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें सॉरी, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं यहाँ पर, केवल एक लाइक करने की तो ज़रूरत है, ठीक है। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे से मेहनत करेंगे आपके लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.